सिधार सुकलाव हमारे बीच नहीं रहे हैं और वो पंचे तत्व में विलीन भी हो चुके हैं लेकिन उनकी मौत की असली वज़ा क्या रही यह अभी तक सही तरीके से साफ नहीं हो पाया है लेकिन एक बात आप सबने जरूल गौर की होगी कि जब से सिधार नहीं रहे हैं उसके बाद से लोगों को सिर्फ शेहनाज गिल की परवा आए आपने उनकी फोटो जगा जगा पे देखी होगी उनके वीडियो भी काफी जगा पे देखे होंगे और कई लोग तो सिर्फ ट्यूइट में भी शेहनाज को ही टेक कर रहे हैं वो शायद यह भूल गए हैं कि सिधार की फैमिली में और भी मेंबर थे दोस्तों यह बात सुनके आपको बुरा लग सकता है लेकिन में भी शेहनाज गिल के फेवर में हूँ पर अगर आप सिधार को प्यार करते हैं तो आपको सिर्फ उसका प्यार ही नहीं देखना चाहिए बलकि उसकी माँ और उसकी बहन का प्यार भी देखना चाहिए और दोस्तों अगर आपको यह पता ना हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि शिदार शुकला की चिता को आग उनकी माँ नहीं दिया है दोस्तों यह वही माँ हैं जिसने सिधार को जनम दिया और उसकी 40 साल की उम्र होने तक उसको पाला पोसा बढ़ा किया है उसको अपने हाथों से खिलाया और उनका जीवन जादा संगर्श माई इसलिए हो जाता है क्योंकि जब सिधार शुकला नए-नए मॉडलिंग की दुनिया में आये थे उसी समय उनके पिताजी का दियान तो गया था और ऐसे समय में खुद के आँसू पहुचकर अपने बच्चे को उसकी नई जिन्दगी और नई मंजल की रहा दिखाना ऐसे काम को भी उनकी मा नहीं किया था जिस सिद्धार शुकला ने अभी अभी काम्याबी का सफर शुरू ही किया था जिसको कई सारे मुकाम अभी पाने थे और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि दिसंबर में उनकी शादी भी होने वाली थी पर ही सब चीज़े पीछे छूट गई रखी की रखी रह गए दोस्तों सिद्धार शुकला की मा को जो आगात कोचा है उनकी जीवे में जो खटिन समय आया है उसको हम में से कोई बदल नहीं सकता लेकिन फिर भी मेरा आप सबसे यही आग रहा है कि जैसा प्यार आप चैनाज गिल को दे रहा है वैसा ही प्यार आप सिद्धार शुकला की माता जी और बहन को भी दिखाईए आपके हर एक ट्विट में हर एक वीडियो में उनकी मा का जिक्र जरूर होना चाहिए और आप भगवान से परातना जरूर करना की उनकी बुड़ी मा को ये कश्ट सैने की शक्ती मिले क्योंकि एक बच्चे के लिए उसकी मा से बढ़कर कोई नहीं होता और एक मा के लिए उसके बच्चे से बढ़कर कोई नहीं होता सिद्धार शुकला के फैन, फैमिली और फैन के साथ तर उनकी माँ को भी मेरा प्रणाम